सीबीआई ने आबकारी नीति लागू करने में कथित भ्रष्टाचार को लेकर दिल्ली के उप मुख्यमंत्री manish sisodia को करीब आठ घंटे की पूछताछ के बाद रविवार शाम गिरफ्तार कर लिया। अधिकारियों ने यह जानकारी दी। इस घटनाक्रम से bjp नीत केंद्र सरकार और आपके बीच राजनीतिक खाई और गहरी हो सकती है। इस बीच समाजवादी पार्टी प्रमुख akhilesh yadav की प्रतिक्रिया आई है। akhilesh yadav ने कहा, manish sisodia की गिरफ्तारी ने साबित कर दिया है कि भाजपा सरकार 2024 से पहले ही अपनी हार मान चुकी है, इसलिए अलग-अलग प्रदेशों में विपक्षी राजनीतिक शक्तियों को झूठे मुकदमों में फंसा रही है। लेकिन संघर्षशील लोग जेल जाने से नहीं डरते। सच को भला कब तक गिरफ्तार रखा जा सकता है। सपा ने कहा, समाजवादी पार्टी दिल्ली के डिप्टी सीएम श्री manish sisodia जी की गिरफ्तारी की कड़ी निंदा करती है। सरकारी संपत्तियों को बेचने, महंगाई और बेरोजगारी जैसे मुद्दों को दबाने के लिए विपक्षी नेताओं को जबरन गिरफ्तार करवा रही भाजपा लोकतंत्र को खत्म करना चाहती है दमनकारी भाजपा सरकार। दरअसल सीबीआई के अधिकारी सिसोदिया के जवाब से संतुष्ट नहीं थे और उन्होंने आरोप लगाया कि सिसोदिया जांच में सहयोग नहीं कर रहे थे, जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें गिरफ्तार किया गया। सीबीआई ने एक बयान में कहा, उन्होंने टालने वाले जवाब दिए और सबूत दिखाए जाने के बाद भी उन्होंने जांच में सहयोग नहीं किया, इसलिए उन्हें गिरफ्तार किया गया है। सिसोदिया की गिरफ्तारी पर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि उप मुख्यमंत्री निर्दोष है और उनकी गिरफ्तारी गंदी राजनीति है। उन्होंने ट्वीट किया, मनीष बेकसूर है, उनकी गिरफ्तारी गंदी राजनीति है। मनीष की गिरफ्तारी से लोगों में बहुत रोष है, लोग सब देख रहे हैं, लोगों को सब समझ आ रहा है, लोग इसका जवाब देंगे, इससे हमारे हौसले और बढ़ेंगे, हमारा संघर्ष और मजबूत होगा।